फैशन की दुनिया में अच्छी अच्छी डिजाइनिंग वाले डिजाइनर लेस की बहुत अच्छी डिमांड है। बिजनस का बिजनस आपके लिए बिल्कुल सही चुनाव है। बिजनस काम हाथों से सुईधागे से किया जाता था। लेकिन जब इस काम में बदलाव आया तो सिलाई कड़ाई मशीन इस बिजनस का सहारा बनी। इस मशीनों से एक सीमा तक डिजाइनिंग की जाती थी, इससे बीच में फिर हाथ में बने डिजाइनिंग लेस की डिमांड बढ़ गई, इसके बाद अब ऐसी आधोनिक और टोमेटिक मशीने आ गई हैं, जो हाथ से बनी डिजाइन से भी अच्छी डिजाइन के लेस बनाने डिजाइन होता है, गामिंट्स को सजाने वाली कड़ी हुई पट्टी, चोटी, लटकर आदी, सजावती समान को डिजाइनर लेस कहते हैं, ये काम बुटीक सेंटर्स में अधिक होता है, फैशनेबल कपडों में हर कोई सबसे अलग दिखना चाहता है, इसलिए वो मशीन से बने डिजाइनर लेस की जगा हाथ से बने लेस पसंद करने लगा है, इस तरह की मांग केवल भारत में ही नहीं बलकि विदेशों में भी है, इसलिए इस बिजनस का मांकिट बहुत बड़ा है, एक खास बात और है कि यदि आप लेस को एक्सपोर्ट करते हैं, तो आपके प प्रयोग से डिजाइनर लेस के बिजनस में आ रही है चमक, डिजाइनर लेस को परंपरागत रूप से धागे से बनाने वाले डिजाइन या कपड़ों की कटाई छटाई कर उनमें कढ़ाई करके बनाया जाता है, लेकिन आज कल के कुछ एक्सपर्ट्स ने इस बिजनस को नई जान सी आ गई है, पहले ये डिजाइनर लेस सूती, रेशमी, सुनहरे, रुपहले धागों से बनाई जाती थी, लेकिन अब इस बिजनस में आए नए कारिगरों ने सोने चांदी के तारों का इस्तिमाल करना शुरू किया, इसके सामने आते ही मार्केट में महंगे-मह ये डिजाइनर लेस बनने लगे हैं, इनकी जबनतास डिमांड है क्योंकि इने सोशल स्टेटस का सिंबल माना जाता है, यानि सामाजिक प्रतिष्ठा का प्रती, अनेक गामेंट्स, कंपनीज, इस तरह के एक्सपर्ट्स को बहुत उंची सैलरी पर हायर करके अपने प्रड करना है कि किस लेवल का काम शुरू करना है, यदि आप अकेले अपने घर से आसपास के लोगों के लिए डिजाइनर लेस बना कर काम करना जाते हैं, तो इसके लिए किसी तरह के रिजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है, इसके लावा किसी कमपनी या फोर्म के लिए घर मे पार्ट टाइम जॉब की तरह काम करना चाहते हैं, तो भी किसी तरह के रिजिस्ट्रेशन की ज़रूरत नहीं है, यदि आप छोटा और्गजनाइजेशन या मीडियम स्केल पर काम करना चाहते हैं, या कमपनी लेवल पर काम शुरू करना चाहते हैं, तो आपको बढ़ता है और इसके लिए आपको अधिक संख्या करमचारी रखने होते हैं, तो उस समय EPF और ESI में रिजिस्ट्रेशन कराना होगा. आप मैनूल काम कराना चाहते हैं या मशीनों से? उसी हिसाब से आपको बिजनस करने के लिए जगा मशीन, हेलपर्स की अवशकता होगी. उस पर आने वाले सभी छोटे बड़े खर्चों का हिसाब किताब इस बिजनस प्लैन में दर्ज करना होगा. आप किस तरह से प्रड़क शुरू करने के लिए पैसा कहां से आएगा? काम करने वाले helping hand कहां से मिलेंगे? बिजली, पानी, आदी खर्च को जोड़कर बिजनस प्लैन में सब कुछ लिखना होगा. इसके बाद आप लागत और खर्चे के बाद अपना मुनाफ़ा कितना चाहेंगे उसको भी बिजनस प्लैन में शामिल करना होगा. इस तरह से आप यदि खाका बना लेंगे तो आप बिजनस शुरू करने के बाद मात नहीं खाएंगे. अन्यता आप अनुमान से उल्टा सीधा खर्चे करके और मेहनत करने के बाद आप अपना पैसा गवा सकते हैं. कच्चा माल क्या क्या है? डिजाइनर ले इसके बिजनस के लिए आपको कच्चा माल चाहिए. कच्चा माल के रूप में आपको धागे, सुई, कैंची, सूजा, कई तरह की कढ़ाई वाली सुईयां, के अलावा डिजाइनर कपड़े, कपड़ों की पट्टियां, कढ़ाई कच्चे माल के रूप में आवश्यक होंगे. कौन-कौन सी मशीने लेनी होंगी? अब बात आती है कि आपको इस बिजनस के लिए कौन-कौन सी मशीन लेनी होंगी, तो इस बिजनस को दो अलग-लग तरीकों से शुरू किया जा सकता है. पहला बॉबिन मशीन है और दूसरा पूरी तरह आटोमेटिक फैशनर लेस मेकिंग मशीन. बॉबिन मशीन से आपको डोलर डिजाइन सीधी कटाई या गुलाई वाली कटाई दो परत वालों कपडों की सिलाई आदी की सुविदा मिलती है. इलेक्ट्रोनिक प्रोग्रेम वाली आटोमेटिक मशीन से आपको अ काफी कम लागत आएगी. उसके बाद मीडियम स्केल पर ओगनाइजेशन बना कर काम शुरू किया जाता है तो उस पर तीन से पांच लाग की लागत आ सकती है. इस डिजाइनर लेस बिजनस की मार्केटिंग करने का तरीका अलग होता है क्योंकि बिजनस सर्विस और प्रड प्रड़क्ट भी कह सकते हैं और इसे सर्विस भी कहा जा सकता है. इसका कारण है कि आपका प्रड़क्ट अकेला मार्केट में नहीं बिख सकता. उसे आपको गामेंट कमपनी या कपड़े से लाने वालों को देना होगा. ये बिजनस पूरी तरह से आपके हुनर और प्रड प्रड़क्ट की क्वालिटी पर निर्फर करता है. इसके लिए शुरू में काफी मेनत करनी होती है. लोगों की डिमांड पर काम करते या करवाते हैं. आपकी डिजाइन जैसे जैसे मार्केट में हिट होती रहेंगी, वैसे वैसे ही डिमांड बढ़ती जाएगी. इसके बा प्रदक की प्रदर्शनी लगा कर लोगों को आकरशित करना होगा, इसके लावा मार्केट में ब्रांडिट गार्मेंट वाली कमपनी से टाय आप करना होगा, वो आपकी डिजाइन को पसंद करते हैं तो आपको बड़े पैमाने पर बिजनस मिल सकता है। इसके लिए आपको हमेशा अपडेट रहना होगा, लोगों की पसंद को देखते हुए नएने डिजाइन को बनाते रहना होगा, ओल्लाइन वेबसाइट बनाकर उसमें डालने से आपको अपना बिजनस बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी।